अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार दर्शकों, जय हिंद जय भारत। आशा करते हैं घरों में सुरक्षित होंगे, अच्छा जीवन व्यतीत करोगे। जी Haryana में अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई, धीरे धीरे बाजारों को खोलने का समय भी बढ़ा दिया गया। जिस तरह से बताया जा रहा था कि कोरोना के केस दिन ब दिन कम आने शुरू हो गए। हाँ जी हाँ, आप सभी को बता दें इस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर में, जहाँ पर आप सभी को बता रहे हैं कि यमुनानगर जिले वासियों के लिए कोरोना के काल में खुशखबरी है। वो कहना चाहूँगा कि मई के माह में, जी हाँ मई के महीने में जो कोरोना के केस हैं उनमें जो है गिरावट दर्ज की गई। आप सभी को बता दें कि अमूमन तौर पर साढ़े तीन सौ से चार सौ केस आते थे जब लॉकडाउन की प्रक्रिया चालू की गई थी, लेकिन जैसे ही अनलॉक की प्रक्रिया चालू की गई तो केसों में कहीं ना कहीं कमी आ गई है, कहीं ना कहीं गिरावट आ गई। आप सभी को बता दें कि अमूमन तौर पर 400 केस आते थे, लेकिन आज और कल में तकरीबन 100 से कम केस नए दर्ज किए गए और बल्कि जो सही होने का आंकड़ा यानी कि जो पॉजिटिव लोग खुशहाली से अपने घर की तरफ जा रहे हैं उनका आंकड़ा बढ़ रहा है, यानी कि जो रिकवरी रेट है धीरे धीरे Haryana के जिले यमुनानगर में बढ़ाया जा रहा है। आप सभी से अनुरोध, पॉजिटिव खबर बहुत मुश्किल से मिलती है, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर में, जहां पर आप सभी को बता रहे हैं कि किस तरह से जो स्थितियां हैं सुधर रही हैं, जिस तरह से स्वास्थ्य विभाग काम कर रहा है, जिस तरह से उपायुक्त मुकुल कुमार, साथ ही साथ सीएमओ डॉक्टर विजय दहिया और उनकी पैरामेडिकल फोर्स सारी लगी हुई है, उसके संदर्भ में सारी सुविधाओं के साथ जो कोरोना पर है, कोरोना पर केसेस जो है नए मामले कम आ रहे हैं। आप सभी को बता दें छियानवे केसेस हैं जो कल दर्ज किए गए थे जो कि नए आए, और वहीं बानवे लोग डिस्चार्ज होकर अपने घर चले गए। आप सभी से अनुरोध वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। कोरोना संक्रमण में रोका जा सके इस तरह के तमाम जो प्रयास है वो प्रशासन के द्वारा किए जा रहे हैं। प्रयास है जो district administration CMO doctor Vijay Dahiya की अगुवाई में किए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं सफल दिख रहे हैं। आप लोगों का सहयोग बना रहेगा तो इसी प्रकार हम लोग कोरोना पर विजय पा सकेंगे। आप सभी को बता दें जहां कोरोना को लेकर थोड़ा डर भी लोगों में कम हो रहा है, जिस तरह से बाजार खुल रहे हैं, एक बार फिर से नज़रअंदाजी देखी जा रही है। लोग कहीं ना कहीं बिना मास्क के भी घूम रहे हैं, कहीं ना कहीं सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ती हुई नजर आती हैं। लेकिन अगर इस तरह की हम जो चीज़ें हैं वो करेंगे तो कहीं ना कहीं जो गिरावट केसों में दर्ज की गई है वो गिरावट जो है हमारे लिए अच्छी नहीं होगी। आप सभी को बता दें कि इस बार ज़्यादा सैंपलिंग लेने के कारण आप सभी को बता दें कि सैंपलिंग और गांव में टीमों का गठन किया गया है, जिसके कारण आशा वर्कर घर घर जाकर ट्रेसिंग और सैंपलिंग कर रही हैं। अगर किसी में कोरोना संक्रमण का जो खतरा ज़्यादा पाया जाता है उसे इनिशियल स्क्रीनिंग के लिए भेज दिया जाता है, माइक्रो कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं। ये सारा कहना है जिला उपायुक्त मुकुल कुमार का। आप सारी को बता दें कि बुलेटिन के आंकड़े आते ही सोशल मीडिया पर वायरल होने लग गए हैं। जिस तरह से यमुनानगर में 100 से कम केस आके जा रहे हैं। वहीं जो बुधवार का दिन है, 100 से कम यानी कि छियानवे केस आए थे और बल्कि बानवे मरीज ठीक होकर अपने घर चले गए थे। जिले में जो रिकवरी रेट है वो पचानवे से छियानवे प्रतिशत बच रहा है। वहीं कुल एक्टिव मरीजों की संख्या 690 हो चुके हैं और वहीं जिले में डेढ़ सौ के अस्पताल व 17 बाहर जिलों के लोग भी इलाज करा रहे हैं। और आप सभी को बता दें कि जिस तरह से आसपास के इलाके हैं वहां पर भी जो कोरोना का संक्रमण है धीरे धीरे घट रहा है, लेकिन घटने का मतलब ये नहीं है कि आपको सावधानियां भूल जानी है। आपको समय समय पर सैनिटाइजिंग करनी है, समय समय पर मास्क का प्रयोग करना है और कहीं ना कहीं मृत्यु दर में कमी नहीं आ रही। आप सभी को बता दें कि कोरोना के कारण जो मृत्यु है वो बढ़ती जा रही है, मृत्यु की दर में कोई कमी नहीं आ रही है और जिले में ब्लैक फंगस ने भी पैर पसार लिए हैं। आप सभी को बता दें कि ब्लैक फंगस के काफ़ी ज़्यादा मामले जिले में रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और साथ ही साथ आप सभी को जानकारी दे दें कि जो ब्लैक फंगस है वो गंदे मास्क के कारण, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर के गंदे मास्क के कारण और कहीं ना कहीं जो हमारे चीज़ें हैं, हमारी नज़रअंदाजगी है और हमारा जो सफल परीक्षण हम लोग चीज़ों का नहीं करते हैं उसके कारण ये चीज़ें देखी जा रही है। आप सभी से वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आज की आपको अपडेट देने के लिए आ गए हैं कि जिस तरह से कोरोना के मामले दिन ब दिन घटते जा रहे हैं, मैं कहना चाहूँगा वैसे अमूमन तौर पर आप मुझे सुनते थे कि कोरोना के मामले दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन आज आप सभी को कहना चाहूँगा कि कोरोना के मामले दिन ब दिन घटते जा रहे हैं। वहीं आप लोग नियमों की उल्लंघना ना कीजिए तो इस तरह हम लोग विजय पालेंगे। आप सभी को बता दें यमुनानगर में आज पिचहत्तर केस सामने आए हैं। जी हाँ, पारा जो है हर बदन नीचे गिरता हुआ नजर आ रहा है। सिर्फ पिचहत्तर केस सामने आए हैं, वहीं दुगने मरीज यानी कि 132 मरीज ठीक होकर अपने घर भी चले गए। अब जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या 630 रह चुकी है। ये आपका जो दृढ़ शक्ति थी उसका परिणाम है, आप सभी को बता दें। और आपने जिस तरह से नियमों का पालन किया, जिस तरह से सुरक्षा के तहत, सुरक्षा महामारी अलर्ट के तहत लोगों ने सरकार का जो है साथ दिया, जिला एडमिनिस्ट्रेशन का साथ दिया और कहीं ना कहीं पॉजिटिव खबर बहुत मुश्किल से मिलते हैं। कोरोना के काल में हर जगह नकारात्मक सोच फैली हुई है, हर जगह चीज़ें जो है फैली हुई है। उस समय में आप सभी को बता रहे हैं कि ऐसी सोच बहुत कम मिलती है। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी को जानकारी दे रहे हैं, इस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर में, जहां पर आप सभी को जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं कि कोरोना के मामले दिन ब दिन घटते जा रहे हैं। जी आपने मुझे सही सुना कि कोरोना के मामले घटते जा रहे हैं। जरूरत है तो सावधानी की, जरूरत है तो सैनिटाइजेशन की, जरूरत है तो दो गज दूरी और जरूरी की, और अपने साथ साथ उन लोगों को, तमाम उन लोगों को जागरूक करने की जो हमारे आसपास समाज में रहते हैं। पॉजिटिव खबर है, शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि पॉजिटिव खबर आज के नकारात्मक एनवायरनमेंट में बहुत कम मिलते हैं। मुझसे हमको दे दीजिए इजाजत, बने रहिए IBN24 परिवार के साथ। नमस्कार।